सो ऑलो स्टूदेंट्स आज हम स्टार्ट करने चारी है सेकिंड चैप्टर ठेक्शन और डेसिमल्स एक्सराइब 2.1 फॉस्ट पोइट वान पोर्स्विशन है सॉल्फ फ्रेक्शन सी अडिशन और सब्रेक्शन को हमें सॉल्फ करना है हमें पता है फ्रेक्शन प्रॉपर numerator is less than denominator, fraction क्या होती है, numerator upon में denominator, अगर numerator is less than denominator, तो fraction है, proper fraction, अगर numerator is greater than denominator, then fraction is improper, यहाप आप 5 भी लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, और अगर fraction इस फॉर्म की है, then it is called mixed fraction, अगर numerator is less than denominator, तो fraction होगी proper fraction, अगर numerator is greater than denominator, fraction होगी improper, और अगर इस टाइब में fraction आपको given है, तो यह है mixed fraction, अब हमें fractions की addition और subtraction को solve करना है, start करते हैं, question number 1 के साथ, solve 2-3 by 5, 2 is the whole number, किसी भी whole number के अगर हम denominator में 1 लगा दें, तो वो fraction हो जाएगी, तो यहाँ पे हमारे पास 2 के अपॉन में कुछ भी नहीं है, denominator नहीं है, तो हमने यहाँ पे लगा दिया 1, number 1, first step यह हो गया, अब दोनों fractions हैं, numerator upon denominator, दो fractions हैं, 2 by 1, 3 by 5, इन्हें हमें करना है, subtract, minus करना है, जब भी दो fractions होंगी, subtraction में या addition में, अगर उनका denominator सेम नहीं है, तो जितनी भी terms होंगी, जैसे यह दो terms है, 3 भी हो सकती है, 4 भी हो सकती है, उन सभी terms के denominator का हम LCM लेगें, क्यूंकि यहाँ पे तो 1 ही है, तो 1 आप 5 का LCM आएगा 5, आप चाहो तो लिख सकते हो LCM of 1 and 5, is 5 तो वो आपने लिखा denominator, clear इतना, सबसे पहरा स्ट्रेफ दोनों fractions में हो, अगर किसी term में denominator नहीं लिखा, तो आप उसमें upon 1 ले लोगे, उसके बाद चेक करना है कि जितनी भी terms given है, क्या उनके denominator सेम हैं या different है, इसका denominator है 1, इसका denominator है 5, दोनों denominators different है, तो हम इनका क्या लेंगे LCM, तो LCM आया इन दोनों का 5, 1 into 5, 5, अब जो ये term है, पहली term के denominator की term और जो LCM आया, इसे divide करेंगे, 5 को 1 से divide किया, क्या आया, 5 divided by 1, किसी भी term को 1 से divide करेंगे, वही term आएगी 5, जो answer आएगा, उसे numerator से multiply करेंगे, 5 divided by 1, 5, now 5 into 2, जो numerator में है, उसे multiply कर दिया, रिया गया, now 5 divided by 5, 5 को 5 से divide करेंगे, 1, 1 को 3 से multiply किया, clear, 2 into 5, 10, 1 into 3, upon 5, 10 minus 3, 7 upon 5, तो ये हमारा first fraction की subtraction solve हो गई, एक बार दबारा से बता रहे हूं, सबसे पहले दोनों fractions हों, fraction होती है, numerator upon denominator, अगर किसी के denominator में कोई term नहीं गिवन, तो आप उसे 1 ले सकते हो, उसके बाद आपको चेक करना है, जितनी भी terms गिवन है, 2, 3, 4, उनके denominator सेम हैं या नहीं है, अगर denominator सेम नहीं हैं, आप उनका LCM लोगे, वोट आम लिखी जाएगी, denominator में जो LCM लेकिया, 5 को डिवाइड किया 1 से, आया 5, 5 को 2 से मल्टिप्लाइ कर दिया, जो numerator में है, 5 को डिवाइड किया 5 से, आया 1, 1 को 3 से मल्टिप्लाइ किया 3, 2 इंटो 5, 10, माइनस 3, 7 बाए 5, यहां हम क्या हैं, क्योंकि यहां पे denominator 1 था, तो इसको, इसके मल्टिप्लाइ कर दो, 5 इनटो 2, 10, माइनस 1 इन्टो 3, 3, रिवर्स कर दिया, जो इसका denominator था, उसको इसके numerator से मल्टिप्लाइ कर दिया, लेकिन यह तभी होगा, जब दोनो denominator में कोई common factor नहीं है, जैसे 2 और 8 उसका LCM 8 आएगा है उस case में यह नहीं होगा ठीक है क्योंकि याँ पर 1 और 5 हैं दोनों different terms हैं तो इनका LCM 5 आगया clear now second part पर चलते हैं 4 upon 1 सबसे पहले LCM of 1 and 8 is 8 1 के साथ किसी भी term का LCM लोगे वही term आएगी 8 आएगा denominator में 8 को divide किया 1 से 8 numerator से करेंगे multiply plus plus का sign है 8 को 8 से divide किया 1 numerator से multiply करेंगे 7 4 8s are 32 plus 7 39 by 8 clear 39 by 8 यह तो है जब एक factor एक denominator 1 है term और एक denominator की term different है तो यह denominator आएगा अब दोनों terms different है 5 और 7 क्या 5 और 7 किसी एक table पे आते हैं नहीं तो हम इन दोनों terms को multiply कर देंगे 5 और 7 is 35 LCM of 5 and 7 is 35 यहां लिखेंगे 35 तिया 35 को 5 से divide करेंगे कितना है 7 उसे numerator वाली term से multiply करना है middle में है plus 5 35 को दिवाइड किया 7 से 7 5 से 35 तो 2 इंटो 5 21 प्लस 10 35 31 अपान 35 4 है 9 by 11 minus 4 by 15 दोनों terms अगें different है LCM लेंगे 11 और 15 किसी भी एक table पे नहीं आती LCM of 11 and 15 165 क्योंगे हमें 15 और 11 को multiply करना होगा जब किसी भी time को 11 से multiply करोगे तो उसको आपको multiply करके देखने की जरूरत नहीं है जैसे 11 है 15 into 11 अगर आप 15 into 10 करो 150 11 है तो plus 15 से multiply करना है plus 15 कर दो आगया 165 10 से तो आपको पते हैं यह पीछे एक 0 लग जाएगी जिस टर्म को 11 से multiply करना है वो टर्म आपने add करते हैं तो 150 plus 15 165 यह हम क्या सकते हैं 11 मतलब 10 plus 1 15 into 10 plus 15 into 1 150 plus 15 165 तो किसी भी टर्म को आपको 11 से multiply करना है उससे 10 से multiply कीजिए जिस टर्म को 11 से multiply करना है वो टर्म add कर दीजिए तो आपकी calculation easy हो जाएगी multiplication में time भी waste नहीं होगा clear यहां पर आपका time बचेगा इस question में मालों आपका time बचा तो किसी और question में जिसे ज्यादा time देने की जरूरत है अब आपके दे सकते हो तो यहां पर आया 165 165 divided by 11 11 से divide करेंगे तो यही टर्म आएगी 50 जब भी दोनों terms different है सीज़ा आपका क्या रूल है cross multiply करदो denominator को numerator से जब तक इन दोनों terms में कोई factor common ना हो आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं है अगर denominator में कोई common factor नहीं है first term के denominator को second term से multiply second term के denominator को first term से multiply so हमारे पास आया 9 into 15 minus 4 into 11 clear 135 minus 44 upon 165 5 minus 4 13 minus 4 91 upon 165 clear है 4 parts now next में चलते हैं अब यहां पे हमारे पास denominator में हैं तीन terms और कुछ common factors भी होंगे जैसे 10 का common factor 5 भी है तो हम इनका LCM लेंगे 2 5 10 LCM means least common factor सबसे पहले 2 पे 2 1 0 2 5 नहीं जाता 2 5 0 10 5 1 0 1 5 1 0 1 LCM आया जो भी यहां पे time आई 2 into 5 तो LCM of LCM of 10 5 and 2 is 2 into 5 equals to 10 जो LCM आया उसर हमने लिखा यहां पे 10 divided by 10 1 10 divided by 5 2 2 into 2 plus 10 divided by 2 5 तो 3 into 5 clear है जब भी factors denominator में ऐसी terms हैं जिसमें कोई factor common होगा हम LCM लेके देखेंगे इन terms को multiply किया हमारे पास आया 10 10 लिखा हमने denominator में 10 को 10 से divide किया 1 7 into 1 10 को 5 से divide किया 2 2 into 2 10 को 2 से divide किया 5 5 into 3 7 into 1 2 into 2 3 into 5 15 7 plus 4 11 plus 15 5 plus 1 26 by 10 आप चाहो तो इन्हें कट कर सकते हो 13 by 5 भी लिख सकते हो next हमें जो दी है mixed fraction mixed fraction को पहले हम solve करेंगे जो यहां term भी होती है उससे multiply करेंगे जो answer आएगा उसमें numerator plus करेंगे इन दोनों terms को करेंगे multiply जो answer आएगा उसमें numerator को करेंगे add तो क्या आया हमारे पास 3 into 2 6 numerator add plus 2 2 into 3 6 plus numerator यह आया तो हमने इसे solve किया 32006 plus 2 8 by 3 32006 plus 1 7 by 2 तो इन्हें solve करके हमारे पास यहाया mixed fraction को solve किया अब अगर हम terms सेखें दोनों different है कुछ common factor नहीं है 1 के इलागा तो LCM of 2 and 3 simple multiply कर देंगे 6 6 को 3 से divide किया 2 8 into 2 plus 6 को 2 से divide किया 3 7 into 3 60 7 into 3 21 upon 6 6 6 plus 1 2 plus 1 so 37 upon 6 यहाया अमारे पास यहाया अमारे पास नव नव ने फिर सुल करेंगे 2 8s आ 16 plus 1 17 by 2 minus 8 3s are 24 plus 5 29 29 by 8 अब जो denominator में terms है उसमें 2 common है तो हम LCM लेंगे 2 और 8 का 2 1s are 2 2 4s are 8 तो LCM अमारे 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 पास 8 LCM of 2 and 8 is 8 लिखा LCM यहा पे 8 को 2 से दिवाइड किया 4 so 17 into 4 minus 8 को 8 से दिवाइड किया 1 1 into 29 68 minus 29 upon 8 18 minus 9 5 minus 2 so 39 upon 8 39 by 8 एक बार दोबार से डिसकस कर रहे हैं हमने क्या किया questions में सबसे पहले अगर fraction में हमारे पास ऐसी टाम है जिसमें denominator नहीं लिखा उसके लिए हम लेंगे denominator में term 1 अगर 1 और कोई और टाम है तो LCM सीदा वही term आएगी 5 आप cross multiply कर दिजे 5 को 2 से और 1 को 3 से जो sign middle में है वो sign आएगा multiply किया solve किया है similarly 1 के साथ है तो यहीं होगा 8 को आपने 4 से multiply कर दिया 1 को 7 से कर दिया अगर दोनो terms different है means उनमें कोई भी common factor नहीं है 1 के इलावा तो उन्हें multiply करोगे LCM लेने के लिए 5 into 7 35 इसमें भी आप cross multiply करोगे 7 को आपने multiply कर दिया 3 से 5 को multiply कर दिया 2 से जो भी sign है addition, subtraction, more लगाया solve किया इसमें भी दोनो terms different है 15 and 11 multiply किया 165 15 को 9 से 11 को 4 से solve किया यह तो case थे कि जब दोनो denominators different है उनमें 1 के इलावा कुछ भी common नहीं है अब अगर कोई ऐसे factors आते हैं जिनमें common है उसका आपको LCM निकालके देखना होगा जैसे 10, 5, 2 10 का factor 2 भी है और 5 भी है तो 2 1s are 2 5 as it is 2 5s are 10 आम ना आ जाए तब तक आपको solve कर रहा है इनको multiply करेंगे 2 into 5 10 तो LCM आया 10 10 को 10 से डिवाइड किया 1 multiply किया numerator से 10 को 5 से डिवाइड किया 2 जो answer आया numerator से multiply करेंगे 10 को 2 से डिवाइड किया 5 5 को numerator 3 से multiply किया 50 addition sign है add किया सभी numerator की terms को तो हमारे पास 26 और denominator में हमारे पास 10 next में mixed fraction है पहले से simple fraction में change करेंगे 3 into 2 जो term यहाँ है वो उंगल multiply होगी जो answer आयगा उसमें numerator वाली term add होगी 32006 plus 2 8 by 3 denominator same रहेगा 2 into 3 6 plus 1 7 by 2 12 दोनों टांस different है कुछ भी कॉमन नहीं है वन के इलावा तो LCM आया इन दोनों को multiply करके 6 6 को डिवाइड करेंगे 3 से add 2 उसे multiplier किया 6 को डिवाइड करेंगे 2 से add 3 3 को multiply किया 7 solve किया next question में अगें mixed fraction है 2 into 8 16 plus 1 17 upon 2 8 3s are 24 plus 5 29 by 8 2 और 8 है 8 का common factor है दोनों में 2 8 का 8 में 2 भी आता है factor तो हमने LCM लिया आया हमाल पास 8 8 को 2 से डिवाइड किया 4 17 into 4 68 minus 8 को 8 से डिवाइड किया 1 1 into 29 subtract किया 18-9 5-2 39 by 8 clear है note की जीर से की है जीर स् JACK यहराएब का अंड़ Whenever 5łe नगया रे की जाजएश बं़ की है का यहराएग की लिवाieß